Hello dear student, welcome all of you to CATJEE online classes. Student, हम लोग पढ़ रहे हैं chapter fifth, that is principle of inheritance, और इसमें हम लोग प्रीवियस क्लास में डिस्कस कर रहे थे अबाउट मेंडल्स लॉ और मेंडल्स प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस। और मैंने बताया था आपको थ्री प्रिंसिपल है। First principle of dominance, second principle of segregation and third is principle of independent assortment, correct. तो प्रिंसिपल ऑफ डोमिनेंस हम लोग डिस्कस कर चुके हैं। प्रिंसिपल ऑफ डोमिनेंस में आपने डिस्कस किया था कि जब पेरेंट प्लांट को क्रॉस कराते हैं तो एफ वन जनरेशन में केवल एक ही करेक्टर अपने आप को एक्सप्रेस करता है और ट्रेट एक्सप्रेस करता है, जिसको बोलते हैं डोमिनेंट ट्रेट, और दूसरा एलील रहता है पर अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पाता, इसलिए उसको बोलते हैं रिसेसिव एलील और रिसेसिव ट्रेट। अब स्टूडेंट आज हम लोग सबसे पहले ये डिस्कस करने जा रहे हैं कि वो ऐसा क्यों करते हैं। मीन्स जो एलील अपने आप को एक्सप्रेस करता है उसको बोलते हैं डोमिनेंट, तो एक डोमिनेंट है एक रिसेसिव है, ऐसा क्यों है, उसी पॉइंट पे हम लोग आज बात करने जा रहे हैं स्टूडेंट। तो हेडिंग होगा आज का पहला हम लोगों का concept of dominance, concept of dominance. Student हम लोग अगर एलील की बात करें, एलील क्या है ये आपको मालूम है। एलील फॉर्म ऑफ जीन है जो कंट्रोल करता है या कोड करता है for expression of particular trait, right. अब एलील का देखिए दो फॉर्म हो सकता है, एलील्स का दो फॉर्म हो सकता है स्टूडेंट। क्या एक फॉर्म हो सकता है homozygous, homozygous like capital T capital T, और सेकेंड फॉर्म हो सकता है heterozygous that is capital T small T. यानी नेचर में ये देखा जाता है कि जो डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है, नेचर में जो डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है वो हमेशा होमोजाइगस नहीं होते, राइट, वो हेट्रोजाइगस भी हो सकते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर ये डिप्लॉयड ऑर्गेनिज्म है तो इसमें ये हमेशा होमोजाइगस होगा ऐसा नहीं। इसमें कभी-कभी क्या होता है, एक एलील अपने आप को मॉडिफाइड कर लेता है, और उसको बोलते हैं स्टूडेंट मॉडिफाइड एलील, यानी capital T small T, okay, उसको बोलते हैं मॉडिफाइड एलील। अब इसमें मॉडिफाइड एलील कौन है? स्मॉल टी, क्योंकि आपने देखा कि डिप्लॉयड कंडीशन में ये कैपिटल टी कैपिटल टी है और यहाँ पे एक एलील ने अपने आप को मॉडिफाई किया, तो मॉडिफाई किया स्टूडेंट, तो मॉडिफाई करके क्या बना, क्या स्मॉल टी बन गया, कैपिटल टी तो अपनी जगह है, तो ये मॉडिफाइड हुआ और इसको बोलेंगे जो चेंज नहीं हुआ उसको आप बोलेंगे अनमॉडिफाइड। अनमॉडिफाइड तो एक हो गया मॉडिफाइड एलील और दूसरा हो गया अनमॉडिफाइड एलील। क्लियर? अब देखिए इसमें क्या है। अब ये बोला गया कि जो मॉडिफाइड एलील है वो एक्सप्रेशन ऑफ ट्रेट को इन्फ्लुएंस करेगा, राइट, क्योंकि जो अनमॉडिफाइड है वो तो उसी फॉर्म में एग्जिस्ट कर रहा है जिस फॉर्म में यहाँ पे है, लेकिन जो मॉडिफाइड हो गया वही चेंज हुआ, जो चेंज हुआ वो मॉडिफाइड हुआ और वही एक्सप्रेशन ऑफ ट्रेट को अफेक्ट करेगा। अब वो कैसे करेगा देखिए, तो उसके आगे हम लोग बढ़ते हैं next. So modified allele affect expression of trait, इस पॉइंट पे हम लोग बात करने जा रहे हैं। So student, modified allele alleles influence और affects, affects expression of traits by। अब स्टूडेंट जो एलील मॉडिफाई हो गया वो ट्रेट के एक्सप्रेशन को कैसे अफेक्ट करता है, उस पॉइंट पे हम लोग बात करते हैं। तो देखिए ये कुछ सिस्टम है जिसके थ्रू ये अफेक्ट करेगा, और वो सिस्टम क्या है? First, by producing less efficient enzyme, second, by producing non functional enzyme and third by producing no enzyme. Student, जो मॉडिफाइड एलील है, जो एलील मॉडिफाइड हो गया वो एलील इन्फ्लुएंस करेगा या अफेक्ट करेगा एक्सप्रेशन ऑफ ट्रेट्स को। कैसे? By producing less efficient enzyme, यानी वो एलील ऐसा एंजाइम प्रोड्यूस करेगा जो क्या होगा, लेस एफिशिएंट होगा, मीन्स वो पूरी तरह से काम नहीं कर पाएगा, पार्शियल इफेक्टिव होगा। स्टूडेंट, आपको पता है एक कॉन्सेप्ट है one gene one enzyme theory या one gene one enzyme concept. देखिए, बॉडी की जितनी भी एक्टिविटीज़ होती हैं, all activities are control by genes, और जीन सारी एक्टिविटीज़ को कैसे कंट्रोल करते हैं? थ्रू एंजाइम्स, यानी जीन एंजाइम प्रोड्यूस करते हैं और वो एंजाइम पूरे एक्टिविटीज़ को स्टूडेंट इन्फ्लुएंस करता है, राइट। इसको बोलते हैं one gene one enzyme concept. इसको भी आप नोट कर सकते हैं, this is very important for your competition. One gene one enzyme concept, okay, it has been given by Beadle and Tatum. This is very important for your NEET exam. So student, मैंने अभी क्या बताया आपको, हम लोगों ने डिस्कस किया कि one gene one enzyme means एक एंजाइम के फंक्शनिंग को एक जीन कंट्रोल करता है। This is called one gene one enzyme concept. और इसको देने वाले जो बायोलॉजिस्ट हैं उनका नाम है बीडल एंड टैटम, यानी बीडल एंड टैटम ने one gene one enzyme concept को प्रपोज किया कि एक जीन एक एंजाइम के फंक्शन को कंट्रोल करता है। यानी बॉडी में अगर दस हज़ार एंजाइम है तो उसको कंट्रोल करने वाला दस हज़ार जीन्स होगा। This is called one gene one enzyme. और एलील क्या है student? What is allele? Allele is modified form of gene, means alternate form of gene. तो एलील है जीन, यानी यहाँ पे एलील अगर चेंज हो गया, सपोज जीन चेंज हो जा रहा है, तो नेचुरली जो एक्सप्रेशन ऑफ ट्रेट है या फंक्शनिंग है वो अफेक्ट होगा, क्योंकि अभी हमने यहाँ बताया कि सारे के सारे बॉडी फंक्शन जो है वो कंट्रोल होते हैं बाई जीन।
थ्रू एंजाइम्स। यानी जीन अगर अफेक्टेड हुआ तो एंजाइम डिस्टर्ब होगा, एंजाइम डिस्टर्ब होगा तो जो पर्टिकुलर प्रोसेस है वो भी डिस्टर्ब होगा। तो यहाँ पे देखिए एलील मॉडिफाइड हो जा रहा है, यानी जीन ही मॉडिफाइड हो गया, और जब जीन मॉडिफाइड हो गया तो नेचुरल सी बात है कि इसका जो एंजाइम है, जो ये एंजाइम को कंट्रोल करेगा, एक्सप्रेस करेगा, वो भी अफेक्टेड होगा। तो वो तीन तरह से अफेक्टेड हो रहा है स्टूडेंट। पहला, by producing less efficient enzyme, यानी मॉडिफाइड एलील ऐसा एंजाइम बना रहा है जो पूरी तरह से इफेक्टिव नहीं है। Second, by producing non functional enzyme, ये ऐसा एंजाइम बना रहा है जो नॉन फंक्शनल है। और बाय प्रोड्यूसिंग नो एंजाइम, ये ऐसा मतलब यहाँ पे कोई एंजाइम ही नहीं बन रहा है, तो या तो कोई एंजाइम नहीं बनाएगा, या तो नॉन फंक्शनल एंजाइम बनाएगा, या तो लेस एफिशिएंट एंजाइम बनाएगा। क्लियर? अब इस केस में क्या होगा देखिए, you can note down the content student, this is very important and I have suggested you to note down all these things in your own handwriting, और कॉपी में आप इसको नोट करेंगे। अब आइए इसको स्टडी करते हैं स्टूडेंट। देखिए अब जो एलील मॉडिफाइड हो गया वो प्रभावित कर रहा है किसको, इन्फ्लुएंस कर रहा है एक्सप्रेशन ऑफ ट्रेट को थ्री वे से, आपने देखा। अब देखिए हुआ क्या, ये डिप्लॉयड होमोजाइगस कंडीशन है, यहाँ पे मॉडिफाइड हो गया तो कैपिटल टी के बाद क्या बना, स्मॉल टी। ओके, ये मॉडिफाइड हो गया, इसको बोलेंगे मॉडिफाइड एलील। अब ये एलील मॉडिफाइड हो गया यानी ये प्रॉपर एंजाइम प्रोड्यूस नहीं कर रहा है। तो सोचिए अगर ये प्रॉपर एंजाइम प्रोड्यूस नहीं कर रहा है यानी ये अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है, और ये अनमॉडिफाइड है, तो अनमॉडिफाइड जो एलील है वो क्या करेगा, अनमॉडिफाइड एलील प्रोड्यूस करेगा normal enzyme, correct, normal enzyme. तो अब दो एलील अगर एक साथ हैं और एक एंजाइम को प्रोड्यूस ही नहीं कर रहा है या नॉन फंक्शनल प्रोड्यूस कर रहा है और दूसरा नॉर्मल एंजाइम प्रोड्यूस कर रहा है, तो यहाँ पे जो ट्रेट एक्सप्रेस होगा वो किस पे डिपेंड होगा, आप सोच के बताइए। यहाँ पे जो ट्रेट एक्सप्रेस होने जाएगा वो किस पे डिपेंड होगा, नेचुरली वो किस पे डिपेंड होगा, जो नॉर्मल एंजाइम प्रोड्यूस करेगा। और नॉर्मल एंजाइम प्रोड्यूस कौन करेगा student, unmodified allele, that is capital T, right. तो यहाँ पे अगर कैपिटल टी और स्मॉल टी है तो यहाँ पे कौन सा ट्रेट एक्सप्रेस होगा, क्योंकि आप देख रहे हैं ये मॉडिफाइड हो गया, तो यहाँ पूरा का पूरा जो एक्सप्रेशन है वो डिपेंड हो जाएगा अनमॉडिफाइड एलील पे, और अनमॉडिफाइड एलील कैपिटल टी है तो प्लांट कैसा दिखेगा, टॉल दिखेगा। बट यहाँ पे एक मॉडिफाइड एलील भी है, इसलिए ये पूरी तरह से टॉल नहीं दिखेगा। ये क्या होगा, इसको बोलेंगे hybrid tall. This plant will be called as hybrid tall student. Okay, clear? तो इसका एक और एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए आप, अ, बाइसाइकिल चला रहे हैं या टू व्हीलर चला रहे हैं। अब टू व्हीलर में दो पहिए होते हैं, दो व्हील होता है, राइट, जिसके थ्रू वो जिस पे चल रहा है। अब मान लीजिए एक पहिया, एक व्हील जो है उसमें हवा कम है या पंक्चर हो गया, लेकिन उसको कुछ दूर तक तो जाना है या अपने डेस्टिनी पे जाना है, तो वो किसी तरह पहुंचेगा वहाँ पे। तो वहाँ तक पहुँचने के लिए जो व्हील, जो आपका बाइक है या साइकिल है, वो किस पे डिपेंड करेगा? नेचुरल सी बात है, उस पहिए पे, उस व्हील पे डिपेंड करेगा जो करेक्ट है, और जो डिस्टर्ब हो गया वो तो चलेगा, लेकिन उसका एक्सप्रेशन नहीं हो पाएगा। वो किस पे डिपेंड होगा? जो नॉर्मल है उस पे डिपेंड होगा स्टूडेंट। तो सेम कंडीशन यहाँ पे, ये एक मॉडिफाइड हो गया, एक अनमॉडिफाइड है, तो एक्सप्रेशन ऑफ ट्रेट किस, किस पे डिपेंड करेगा? अनमॉडिफाइड। और मॉडिफाइड, मॉडिफाइड हो गया वो रिसेसिव रह जाएगा, उसको बोलेंगे रिसेसिव, क्योंकि ये अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है। Although it is present but it is not able to express itself, so it is recessive. और ये अपने आप को एक्सप्रेस कर रहा है तो ये क्या हो जाएगा student? It will be dominant. और इस कॉन्सेप्ट को क्या बोलेंगे? Concept of dominance. Clear? तो अब आइए, ये I hope कि आपको ये समझ में आ गया होगा, इसको एक दो बार और स्टडी करिएगा। Now let us move to next heading. तो स्टूडेंट आपने डिस्कस किया प्रिंसिपल ऑफ डोमिनेंस और कॉन्सेप्ट ऑफ डोमिनेंस, ये आपने डिस्कस किया। अब यहीं पे आपको बताते चले, हम लोग डिस्कस कर ले इनकम्प्लीट डोमिनेंस। स्टूडेंट मेंडल ने ये बताया कि जब आप दो पेरेंट प्लांट को क्रॉस करा रहे हैं तो एफ वन में केवल डोमिनेंट करेक्टर एक्सप्रेस होगा और एफ टू में जाके करेक्टर सेपरेट हो जाएगा। पर नेचर में ये देखा गया कि कुछ ऐसे प्लांट हैं जो मेंडेलियन प्रिंसिपल ऑफ डोमिनेंस को फॉलो नहीं करते और कुछ डिफरेंट रिजल्ट आता है और पूरी तरह से वहाँ डोमिनेंस ही नहीं दिखती है, इसलिए उसको बोला गया इनकम्प्लीट डोमिनेंस। तो नेक्स्ट पॉइंट जो पढ़ने जा रहे हैं that is incomplete dominance. So concept of incomplete dominance has been given by Carl Correns. Okay, student, concept of incomplete dominance has been given by Carl Correns 1903. Carl Correns ने प्रपोज किया, ठीक है। और इनका कहना यह था कि बहुत सारे प्लांट्स हैं जो मेंडल प्रिंसिपल ऑफ डोमिनेंस को फॉलो नहीं करते। तो आप पॉइंट नोट कर लीजिए। In some plants principle of dominance is not followed. In some plants, principle of dominance is not followed. They represent different expression of trait called incomplete dominance. Okay, student? तो incomplete dominance में क्या, it was given by Carl Correns 1903. In some plants principle of dominance is not followed. Principle of dominance followed नहीं होता, क्या होता? They represent different expression of trait. This is called incomplete dominance. Okay, पूरी तरह से डोमिनेंस ही नहीं। अब वो प्लांट्स क्या है और वो, अ, कैसा रिजल्ट शो करते हैं वो हम लोग डिस्कस करते हैं। इसको आप डबल टिक कर लेंगे student, this is very important for your competitive exam. Carl Correns incomplete dominance का कॉन्सेप्ट उन्होंने दिया। अब हम लोग स्टडी करेंगे नेचर में कौन से प्लांट हैं जो इनकम्प्लीट डोमिनेंस को शो कर रहे हैं। स्टूडेंट एग्जाम्पल इसके प्लांट्स के जो इनकम्प्लीट डोमिनेंस शो करते हैं, that is Antirrhinum majus, it is also known as snapdragon plant और it is also known as dog flower plant. So student, snapdragon plant और डॉग फ्लावर प्लांट और एंटीराइनम मेजस, और इसको सिंपली एंटीराइनम भी बोला जाता है। ये एक्सप्रेस करता है इनकम्प्लीट डोमिनेंस को। Another example is four o'clock plant और Mirabilis jalapa. This is called four o'clock plant और मिराबिलिस जलापा। स्टूडेंट, ये, अ, प्लांट जो है मिराबिलिस जलापा, ये मॉर्निंग में और चार बजे ये फ्लावर खिलता है, इसलिए इसका नाम है फोर ओ क्लॉक प्लांट और मिराबिलिस जलापा। और एंटीराइनम मेजस और स्नैपड्रैगन प्लांट और डॉग फ्लावर प्लांट। अब देखिए इस प्लांट में क्या होता है, इस प्लांट में रेड फ्लावर और वाइट फ्लावर वाले प्लांट पाए जाते हैं। और जब रेड फ्लावर प्लांट और वाइट फ्लावर प्लांट को क्रॉस कराया गया तो फर्स्ट जनरेशन में अकॉर्डिंग टू मेंडल क्या मिलना चाहिए था, रेड कलर, क्योंकि वो डोमिनेंट है। बट ऐसा नहीं हुआ। एफ वन जनरेशन में सारे फ्लावर पिंक फ्लावर आ गए, और जब पिंक फ्लावर को क्रॉस कराया गया, सेल्फ कराया गया, सेल्फ क्रॉस, तो एफ टू जनरेशन में कुछ रेड बने, कुछ पिंक बने और कुछ वाइट बने। तो अब ये क्वेश्चन आया कि यहाँ पे रेड कलर होना चाहिए एफ वन में, बट आ गया पिंक, तो वो क्या शो किया स्टूडेंट, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। यानी ये एक्सप्लेन किया गया कि जो रेड कलर है वो पूरी तरह से अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा इन दीज प्लांट्स, इस वजह से इसको क्या बोला गया, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। इसको आप जरूर टिक कर लेंगे, this is very important for your competitive exam. Okay, Antirrhinum majus का एग्जाम्पल आपको एनसीईआरटी में मिलेगा, बट इसका एग्जाम्पल ये एनसीईआरटी में नहीं मिलेगा, ये मैंने आपको एनसीईआरटी के बाहर का बताया for competition, so you can note down. अब इस प्लांट्स के फ्लावर की बात कर, करते हैं और इसका क्रॉस भी हम लोग देखते हैं स्टूडेंट। देखिए इसमें दो तरह के प्लांट थे, red flower, red flower plant and it was cross with वाइट फ्लावर प्लांट, इसको स्टूडेंट क्रॉस कराया गया। देखिए रेड फ्लावर में क्या था, capital R capital R. White flower के लिए क्या, कौन सा एलील था, small R small R. Okay, इसको क्रॉस कराया गया। ये पेरेंट जनरेशन है, इसको आप बोलेंगे दिस इज पेरेंट जनरेशन। अब देखिए इसको क्रॉस कराने के लिए सबसे पहले आप क्या बनाएंगे, इसका गैमीट्स। प्रीवियस क्लास में आपने गैमीट्स बनाने का फार्मूला भी स्टडी किया है स्टूडेंट। तो कैपिटल आर कैपिटल आर हो गया, यहाँ पे बना रहे हैं स्मॉल आर स्मॉल आर, तो दो इधर और दो इधर और बीच में क्रॉस है, तो टू टू ज़ा फोर। कितना पुनेट स्क्वायर बनाएंगे आप, फोर। तो फोर पुनेट स्क्वायर बनाएंगे, ये हो गया four Punnett square. Capital R capital R इधर रख दिया, स्मॉल आर स्मॉल आर इधर रख दिया। क्लियर। अब इन दोनों को कंबाइन कराएंगे, capital R small R capital R small R. यहाँ पे भी कंबाइन करेंगे, क्या मिलेगा, capital R small R capital R small R. Clear. तो अब ये देखिए हो गया, क्या हो गया, F one generation. This is called F one generation. अब स्टूडेंट अकॉर्डिंग टू मेंडल यहाँ पे क्या मिलना चाहिए था, फिनोटिपिक जो उसका जो एक्सप्रेशन है क्या होना चाहिए था, ये होना चाहिए था रेड, बट यहाँ पे क्या आया, पिंक। तो यहाँ क्या हुआ, ऑल आर पिंक फ्लावर्स, यानी सब यही है, कैपिटल आर स्मॉल आर, ठीक है। बट अकॉर्डिंग टू मेंडल क्या होना चाहिए था, इट शुड बी रेड। तो according to Mendel student it should have been red but it is pink. इसका क्या मतलब है, इसका मतलब ये है कि रेड कलर अपने आप को पूरी तरह से एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है, राइट। तो यहाँ पे आ गया, क्या हुआ, इसको क्या बोलेंगे, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। ओके, तो एक बार फिर से इसको समझिए। सपोज ये एंटीराइनम का एग्जाम्पल आपने लिया है, बोर्ड एग्जाम में स्टूडेंट नंबर ऑफ टाइम ये क्वेश्चन आया हुआ है। एंटीराइनम स्पीशीज का एग्जाम्पल आपने लिया, इसमें क्या है, रेड फ्लावर प्लांट है, वाइट फ्लावर प्लांट है। For red it is capital R capital R, for white it is small R small R. इन दोनों को क्रॉस कराया गया, ये पेरेंट जनरेशन है। तो क्रॉस कराने के बाद क्या मिला, यहाँ पे पहले गैमेट बनाया आपने कैपिटल आर कैपिटल आर, इधर हो गया स्मॉल आर स्मॉल आर, और ये आप दो गैमीट इधर है, दो इधर है, तो कितना पुनेट स्क्वायर बनाएंगे, फोर। तो cap-, capital R capital R small R small R, इसको आपने कंबाइन कराया, आपके सामने ये जीनोटाइप आया। अब यहाँ पे अकॉर्डिंग टू मेंडल ये क्या होना चाहिए था, रेड, बट यहाँ पे ऑल आर पिंक फ्लावर। तो it shows, ये क्या शो करता है student, it shows incomplete dominance, right. This is incomplete dominance, means red colour पूरी तरह से डोमिनेंट नहीं है, पूरी तरह से अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा है। क्लियर? तो ये हो गया। अब इसके बाद ये एफ वन जनरेशन है। अब एफ वन जनरेशन को हम लोग सेल्फ क्रॉस कराएंगे और एफ टू में चलते हैं student. Now come to F two generation. देखिए एफ वन को अब हम लोग सेल्फ क्रॉस कराने जा रहे हैं, मीन सेल्फिंग हो रहा है स्टूडेंट यहाँ पे। तो capital R small R cross कराया, कैपिटल आर स्मॉल आर, ये क्या है, this is F one generation. Okay, अब यहाँ पे वही गैमीट्स बनाएंगे सिस्टमेटिक तरीके से। अगर आप इसको करेंगे बहुत इजी है और I hope आप सबने सीख लिया होगा अभी तक जो क्रॉस है। तो देखिए यहाँ पे कैपिटल आर स्मॉल आर है तो इसको अलग अलग कर लिया, कैपिटल आर अलग हो गया, स्मॉल आर अलग हो गया। यहाँ पे भी कैपिटल आर स्मॉल आर है तो कैपिटल आर अलग हो गया, स्मॉल आर अलग हो गया। तो दो इधर आ गए और दो इधर आ गए गैमीट। अब आइए इसको क्रॉस कराते हैं, capital R small R capital R small R. Okay, अब देखिए इसको कंबाइन कराएंगे, कैपिटल आर कैपिटल आर, तो कैपिटल आर कैपिटल आर हो गया स्टूडेंट, और कैपिटल आर के साथ फिर आपने कंबाइन किया स्मॉल आर, और फिर यहाँ जीनोटाइप बनाएंगे capital R small R small R small R. तो स्टूडेंट ये क्या हुआ, कौन सा जनरेशन हुआ, it is F two generation. F two generation आ गया। अब इसको एनालाइज करते हैं हम लोग। देखिए एनालिसिस में सबसे पहले हम लोग क्या एनालाइज कर रहे हैं स्टूडेंट, फिनोटिपिक रेशियो। तो फिनोटिपिक रेशियो में देखिए ये प्लांट कैसा दिखेगा, क्योंकि यहाँ पे कैपिटल आर कैपिटल आर आ गया है तो ये कैसा दिखेगा, रेड। तो वन प्लांट हो गया रेड इस टू, ये दो प्लांट स्टूडेंट कैसा दिखेगा, पिंक, तो दो हो गया पिंक। और यहाँ पे स्मॉल आर स्मॉल आर है तो ये किसके लिए था, वाइट, तो यहाँ पे एक कैसा दिखेगा स्टूडेंट, वाइट। तो फिनोटिपिक रेशियो क्या हुआ, one is to two is to one, किसके लिए, for red pink and white. अब आइए जीनोटाइप स्टडी करते हैं, जीनोटिपिक रेशियो।
तो जीनोटिपिक रेशियो इसमें देखिए क्या होगा, कैपिटल आर कैपिटल आर एक अपना एलील है तो वन हो गया, और capital R small R capital R small R एक साथ एक जैसा है तो टू हो गया, और स्मॉल आर स्मॉल आर एक डिफरेंट है तो क्या हो गया, वन हो गया, तो one is to two is to one. और यहाँ पे भी देख रहे हैं one is to two is to one, यानी phenotypic ratio genotypic ratio same हो गया। तो ये कैसा हो गया स्टूडेंट रिजल्ट, एक तरह का टेस्ट क्रॉस का रिजल्ट हो गया। ओके, बट ये टेस्ट क्रॉस नहीं है, ये इनकम्प्लीट डोमिनेंस है। तो आपने देखा कि F1 को जब सेल्फ क्रॉस कराया गया तो F2 में जो करेक्टर्स हैं, जो ट्रेट्स हैं, वो बिल्कुल सेग्रीगेट हो गए, but one is to two is to one के रेशियो में, और दोनों सेम आया, और रेड पूरी तरह से अपने आप को एक्सप्रेस नहीं कर पा रहा था इन एफ वन जनरेशन, इसलिए स्टूडेंट ये क्या हुआ, इनकम्प्लीट डोमिनेंस हुआ। क्लियर? तो incomplete dominance has been propose by Carl Correns, ये याद रखना है। इनकम्प्लीट डोमिनेंस किस प्लांट में पाया जाता है, एंटीराइनम मेजस और स्नैपड्रैगन और dog flower plant and four o'clock plant that is Mirabilis jalapa student. Example याद रखना है, राइट। और नेक्स्ट क्लास में हम लोग आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट प्रिंसिपल की तरफ। Till then thank you very much.